नमस्कार साथियों, Rajasthan institute के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत एवं अभिनंदन है। तो साथियों, आज का हमारा टॉपिक रहेगा बाल विकास, चाइल्ड डेवलपमेंट, जिसे हम अधिगमकर्ता का विकास के भी जो है कहते हैं। अधिगमकर्ता का मतलब कुछ भी सीखने वाला जो होगा उसे हम अधिगमकर्ता कहेंगे। जैसे बच्चा जो है वो बचपन से ही कुछ ना कुछ सीखता रहता है और जब तक वो जवान होता है तब तक वह सीखता रहता है लगातार। तो इस प्रकार जो है अधिगमकर्ता शब्द का मतलब हो गया सीखने वाला, लर्निंग करने वाला, लर्नर बोलते हैं इसे हम इंग्लिश में। तो अधिगमकर्ता का मतलब आप समझ गए होंगे, जो अधिगम करेगा, अधिगम का मतलब कुछ ना कुछ सीखेगा। तो यहाँ पर हम बच्चे की बात करेंगे, बाल विकास। तो बाल विकास में बच्चे का किस प्रकार विकास हो रहा है, भ्रूण अवस्था से लेकर किशोरावस्था तक, तो इनके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, उसके बारे में मैं बात कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देखोगे, देखिए साइकोलॉजी का एक ही फंडा है याद करने का, इनको बार बार आप रिवाइज करोगे तो आप आराम से इसको याद कर पाओगे। और क्वेश्चनों की प्रैक्टिस ज़रूर करते रहें साथ ही साथ। बाल विकास की बात करूँ तो बालक के विकास को लेकर सत्रहवीं सदी से पूर्व व्यक्तियों के मस्तिष्क में कई विचार आते रहते थे। तो सत्रहवीं शताब्दी से पहले भी जो है बच्चों के विकास के बारे में, बाल के विकास के बारे में भी जो है कई विचार आते रहते थे। लेकिन पहली बार सोलह सौ अट्ठाईस ईस्वी में कोमेनियस नाम के एक व्यक्ति ने इसके संदर्भ में सोचना शुरू किया था। किसने? कोमेनियस ने। तो कोमेनियस जो है सोलह सौ अट्ठाईस में सोचना स्टार्ट कर देता है किसके बारे में? बाल बाल विकास के बारे में, अर्थात बच्चे के विकास के बारे में। और लगभग उनतीस साल के प्रयासों के बाद सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में उन्होंने दो पुस्तक बनाई जिनमें विषय वस्तु को चित्रों के माध्यम से समझाया। तो देखिए कोमेनियस की मैं आपको बता देता हूँ। कोमेनियस ने जो है बाल विकास के बारे में 1628 में सोचना शुरू किया और 1627 तक जो है इन्होंने उनतीस साल तक लगातार प्रयास किए। तो 1628 से सोलह सौ सत्तावन ईस्वी तक उनतीस साल हो जाती हैं। तो उनतीस साल तक इन्होंने लगातार बच्चे के विकास के बारे में अध्ययन किया और बच्चे के विकास को इन्होंने चित्रों के माध्यम से समझाया। यहाँ पर लिखा हुआ है विषय वस्तु को चित्रों के माध्यम से समझाया गया, मतलब मतलब उसमें बताया गया कि बच्चा जो है भ्रूण अवस्था में उसकी संरचना इस प्रकार होती है, आगे धीरे धीरे वो जन्म लेता है और थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, बड़ा होने के बाद जो है बच्चा जो है और बड़ा होता है, आगे किस प्रकार बाल्यावस्था तक धीरे धीरे और विकास हो जाता है उसका। तो यहाँ पर इस प्रकार सभी प्रकार के विकासों को चित्रों के माध्यम से इसमें समझाया गया है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो 1628 में इसने सोचना शुरू किया कोमेनियस ने, और उसके बाद सोलह सौ सत्तावन तक उनतीस साल तक लगातार इन्होंने जो है अध्ययन किया और दो पुस्तकें इन्होंने बनाई, जिनको उन, उन दोनों पुस्तकों में इन्होंने जो विषय वस्तु मतलब कंटेंट जो रखा वो चित्रों के माध्यम से समझाया, जो कंटेंट था उसको चित्रों के माध्यम से इन्होंने समझाया। उसके बाद सत्रहवीं शताब्दी के बाद अठारहवीं शताब्दी आती है और अठारहवीं सदी में मैं बात करूं तो पेस्टोलॉजी जो वैज्ञानिक थे जर्मनी के, तो अठारहवीं सदी में जर्मनी के एक विद्वान थे पेस्टोलॉजी। पेस्टोलॉजी ने अपने ही साढ़े तीन वर्ष तक के बालक का अध्ययन किया और सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में उसके जीवन की लीलाओं का वर्णन बेबी बायोग्राफी के नाम से किया। अब देखिए पेस्टोलॉजी की मैं बात करूँ तो अठारहवीं शताब्दी में जो है मनोवैज्ञानिक होता है पेस्टोलॉजी। ये जर्मनी का एक बहुत बड़ा विद्वान था पेस्टोलॉजी। तो इन्होंने अपने साढ़े तीन साल के बालक पर अध्ययन किया और अपने ही बच्चे पर, साढ़े तीन साल के बच्चे पर जब इन्होंने अध्ययन किया और उसके जीवन की जो लीलाएँ थी उन सभी के बारे में उसने जो है एक पुस्तक में वर्णन किया है। उस पुस्तक का नाम है बेबी बायोग्राफी। तो ये आपको याद रखनी है, बेबी बायोग्राफी किसकी पुस्तक है? पेस्टोलॉजी की पुस्तक है बेबी बायोग्राफी। इसमें बच्चे के विकास के बारे में बताया है। तो इसमें जो है पेस्टोलॉजी ने साढ़े तीन साल के अपने खुद के ही बच्चे के विकास के बारे में इसमें वर्णन किया है। सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में इसमें जीवन लीलाओं का वर्णन इन्होंने बेबी बायोग्राफी में किया। उसके बाद मैं यहाँ पर तीसरे पॉइंट की बात करता हूँ कि सर्वप्रथम बालक के विकास को लेकर के जो विचार पेस्टोलॉजी के द्वारा बेबी बायोग्राफी के माध्यम से जो है बताए गए आगे बढ़ा, उसी के परिणाम स्वरूप बाल मनोविज्ञान का जन्म हुआ। इसलिए पेस्टोलॉजी को बाल मनोविज्ञान का जनक कहते हैं। तो आप समझ गए होंगे आप पेस्टोलॉजी को बाल मनोविज्ञान का जनक क्यों कहते हैं, क्योंकि इन्होंने ही सबसे पहले जो है बच्चे के विकास के बारे में विस्तार से वर्णन बेबी बायोग्राफी पुस्तक में किया था। इसी बच्चे, इसी वजह से जो है इसे बाल मनोविज्ञान का जो है जनक कहते हैं, क्योंकि बाल मनोविज्ञान के बारे में तरह तरह की जो बातें थी इस पुस्तक में उन्होंने लिखी थी। तो ये बातें जो थी ये पेस्टोलॉजी के द्वारा लिखी गई थी, इस वजह से पेस्टोलॉजी को जो है बाल मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है। तो यहाँ पर ध्यान रखना है बाल मनोविज्ञान है यहाँ पर, तो बाल मनोविज्ञान का जनक कौन? पेस्टोलॉजी। अगली मैं यहाँ पर बात करता हूँ, पेस्टोलॉजी का यह लेख जो है विभिन्न पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित हुआ और इस लेख को जर्मनी के ही बच्चे, बच्चों का एक डॉक्टर था टाइडमैन ने पढ़ा और टाइडमैन ने पहली बार बालक के विकास को मनोवैज्ञानिक तरीके से समझने का प्रयास किया और उसके आधार पर जो है बाल चिकित्सा मनोविज्ञान की विचारधारा का विकास किया। अब एक जर्मनी में जो है, जर्मनी देश की मैं बात करूँ तो जर्मनी में एक बच्चों का डॉक्टर था टाइडमैन। तो टाइडमैन ने जो है पेस्टोलॉजी के विचारों को पत्र पत्रिकाओं में जब प्रकाश जब पेस्टोलॉजी ने ये बेबी बायोग्राफी में जो बालक के विकास के बारे में अध्ययन किया था और उनको बेबी बायोग्राफी पुस्तक में लिखा था, उनकी उसके बाद उनको विभिन्न पत्र पत्रिकाओं में मतलब अखबारों में उसको निकाला गया, न्यूज़ दी गई बार बार उनकी। तो इस न्यूज़ से प्रभावित हुआ वो पत्र पत्रिकाओं को पढ़ करके, अखबारों को पढ़ने के पश्चात जो टाइडमैन था, बच्चों का एक डॉक्टर था, उसने जब इन, इसके बारे में पढ़ा कि बच्चे का विकास कैसे कैसे होता है, तो बच्चे के विकास को मनोवैज्ञानिक तरीके से, अर्थात एक मनोवैज्ञानिक के होने के तरीके, मनोवैज्ञानिक अपने आप को मनोवैज्ञानिक दृष्टि से जो है उन्होंने उन विचारों को पढ़ा और पढ़ने के पश्चात उन्होंने बाल चिकित्सा मनोविज्ञान की विचारधारा का प्रयास किया, विकास किया। तो चिकित्सा मनोविज्ञान का मतलब मेडिकल से रिलेटेड, अर्थात बच्चों का जो विकास है उसके बारे में जो है उन्होंने अध्ययन किया। तो बाल चिकित्सा मनोविज्ञान की विचारधारा जो दी गई थी तो वो सबसे पहले दी गई यहाँ पर टाइडमैन के द्वारा।
उसके बाद मैं यहाँ पर बात करता हूँ उन्नीसवीं सदी में श्रीमती विक्टोरिया की मैं बात करूँ तो विक्टोरिया हरलॉक, तो इनका पूरा नाम है विक्टोरिया हरलॉक। तो उन्नीसवीं शताब्दी अब आती है, पहले मैंने बात करी सत्रहवीं शताब्दी की, कॉमेनियस की बात करी थी मैंने सबसे पहले आपको, उसके बाद मैंने पेस्टोलॉजी की बात करी और पेस्टोलॉजी के बाद मैंने आपसे बात करी है यहाँ पर विक्टोरिया हरलॉक की। विक्टोरिया हरलॉक जो है इसकी मैं बात करूँ तो उन्नीसवीं शताब्दी में इन्होंने इस अपना कार्य शुरू किया और कहा कि एक बालक का जो विकास होता है वो गर्भकाल से ही प्रारंभ हो जाता है। मतलब जब बच्चा जो है गर्भ में होता है तो उसी समय से ही बच्चे का विकास जो है होना प्रारंभ हो जाता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। गर्भकाल की जो बात बताई थी वो किसने बताई थी? विक्टोरिया हरलॉक ने बताई थी। अब देखिए क्वेश्चन कैसे बनता है कि बच्चे का विकास होता है जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक, गर्भकाल से लेकर वृद्धावस्था तक और गर्भकाल से लेकर जो है युवावस्था तक। तो इस प्रकार क्वेश्चन आता है, तो यहाँ पर ध्यान रखना गर्भकाल से प्रारंभ होता है बच्चे का विकास। जब हम बालक के विकास का अध्ययन जो है जन्म के बाद की अवस्थाओं को लेकर करते हैं तो यह बाल मनोविज्ञान कहलाता है। तो बाल मनोविज्ञान का मतलब जब बच्चे का जन्म हो जाता है उसके बाद की अवस्थाओं को यदि हम अध्ययन करें तो वो बाल मनोविज्ञान में की जाएंगी। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो बालक के विकास का अध्ययन जन्म के बाद की अवस्थाओं को लेकर करते हैं तो यह बाल मनोविज्ञान कहलाता है। परंतु यदि जन्म से पूर्व गर्भावस्था से अध्ययन की शुरुआत करते हैं तो इसे हम बाल विकास कहते हैं। तो ये दो बातें आपको याद रखनी है क्योंकि इनके ऊपर क्वेश्चन बनता है कि एक बाल मनोविज्ञान, एक हो गया बाल विकास। बाल मनोविज्ञान का मतलब जन्म के बाद की जब अवस्थाओं के बारे में हम स्टेज के बारे में बात करें तो हो गया बाल मनोविज्ञान, मतलब बच्चे के जन्म होने के बाद। लेकिन गर्भावस्था की काल की बात करूँ, गर्भकाल की, जब गर्भकाल जो होता है उसी समय से जब बच्चा जो है विकसित होने लग जाता है तो ये बाल विकास कहलाता है। तो यहाँ पर गर्भावस्था से जब बच्चे के अध्ययन की हम बात करें तो ध्यान रखना है आपको बाल विकास। उन्नीसवीं शताब्दी में मैं बात करता हूँ स्टैनली हॉल हॉल जो थे एक अमेरिका के एक जो है मनोवैज्ञानिक थे, एक बहुत बड़े विद्वान थे स्टैनली हॉल। इन्होंने अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में अमेरिका से बाल विकास आंदोलन इन्होंने चलाया था और इन्हें बाल विकास आंदोलन का जनक कहते हैं, क्योंकि बाल विकास आंदोलन सबसे पहले अमेरिका में इन्होंने ही चलाया था, इन्होंने स्टैनली हॉल ने, इस वजह से इसे बाल विकास आंदोलन का जनक कहते हैं। अब देखिए कई जनक हो गए, आपको यहाँ पर ये याद रखने होंगे। तो बाल विकास आंदोलन का जनक कौन? वो है स्टैनली हॉल। और यहाँ पर जो है आपको मैंने पहले भी बताया था, जो पेस्टोलॉजी है उसे बाल मनोविज्ञान का जनक कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना। बाल मनोविज्ञान का जनक मैं पूछूं तो पेस्टोलॉजी, ठीक है। और बाल चिकित्सा मनोविज्ञान का जनक पूछूं मैं तो बाल चिकित्सा मनोविज्ञान का जनक टाइडमैन, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है।
और यहाँ पर स्टैनली हॉल की मैं बात करूँ तो इसे बाल विकास आंदोलन का जनक कहा जाता है, क्योंकि सबसे पहले अमेरिका में इन्होंने बाल विकास आंदोलन चलाया था। अब यहाँ पर मैं कुछ परिभाषाओं की मैं बात करता हूँ। बाल विकास के बारे में कुछ मनोवैज्ञानिकों ने अपनी परिभाषाएँ दी हैं, क्या क्या विचार रहे हैं मनोवैज्ञानिकों के बाल विकास के बारे में। सबसे पहले मैं क्रो एंड क्रो की बात करता हूँ। ये दो वैज्ञानिक थे। क्रो एंड क्रो का मतलब यहाँ पर हो गया, एक तो उसकी पत्नी थी और एक खुद पति था। तो पति पत्नी दोनों को क्रो एंड क्रो कहा जाता है। एक तो मेल था, एक फीमेल था। तो क्रो एंड क्रो के अनुसार मैं बात करूँ तो क्रो एंड क्रो के अनुसार गर्भावस्था के प्रारंभ से लेकर किशोर अवस्था के प्रारंभ तक, जब किशोर अवस्था प्रारंभ होती है तक बालक के व्यवहार में होने वाले परिवर्तनों का अध्ययन ही क्या कहलाता है? बाल विकास। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना, जब गर्भावस्था होती है उसके प्रारंभ होने से लेकर और किशोर अवस्था प्रारंभ होने तक के बीच के काल को ही बाल विकास कहा जाता है। ये बात पूछी जा सकती है। क्रो एंड क्रो ने क्या बताया? प्रारंभ से प्रारंभ तक, ये आपको ध्यान रखना है। मतलब जब किशोर अवस्था प्रारंभ होती है तब से लेकर सॉरी गर्भावस्था तब जब से प्रारंभ होती है तब से लेकर किशोरावस्था प्रारंभ होने तक के बीच के समय को ही हम बाल विकास कहते हैं। तो यहाँ पर क्रो एंड क्रो, देखिए दो नाम हो गए यहाँ पर, क्रो एंड क्रो ये भी दो सेम है, और यहाँ पर प्रारंभ से प्रारंभ तक ये भी बात आपको ध्यान रखनी है, सेम है। तो इस प्रकार आप परिभाषा को याद रख सकते हो। प्रारंभ से प्रारंभ तक, कौन से प्रारंभ से? गर्भावस्था के प्रारंभ से। कौन से प्रारंभ तक? किशोरावस्था के प्रारंभ तक जो व्यवहार में परिवर्तन आते हैं उनको ही हम बाल विकास कहते हैं। तो गर्भावस्था के प्रारंभ से लेकर किशोर अवस्था के प्रारंभ तक बालक के व्यवहार में जो परिवर्तन आते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? बाल विकास। दूसरी मैं परिभाषा की बात करूंगा, बर्क के अनुसार गर्भ बाल विकास के बारे में क्या बताया गया बर्क के अनुसार। तो बर्क ने बताया कि बाल विकास मनोविज्ञान की वह शाखा मानी जाती है जिसमें जन्म से पूर्व की अवस्थाओं से लेकर जन्म के बाद किशोरावस्था तक होने वाले परिवर्तनों का अध्ययन किया जाता है। मतलब जन्म से पूर्व की जो अवस्थाएं थी, जन्म जब जब तक बच्चे ने नहीं लिया था उससे पहले की जो अवस्थाएं थी, तब से लेकर के जन्म के बाद किशोर अवस्था तक होने वाले परिवर्तनों का अध्ययन भी इन्होंने किया। तो बाल विकास के बारे में बर्क के अनुसार क्या बताया गया कि जन्म से पूर्व की अवस्था, तो वही बात हो गई, जन्म से पूर्व की अवस्था क्या होती है? गर्भावस्था ही होती है। लेकिन जन्म के बाद की अवस्था किशोर अवस्था तक इन्होंने क्या बताया, जो व्यवहार में परिवर्तन होते हैं उनको बताया इन्होंने बाल विकास। तो यहाँ पर ध्यान रखना है, इन्होंने भी सेम सी परिभाषा दी है जन्म से पूर्व की, लेकिन कुछ शब्दों को इन्होंने चेंज किया है। क्रो एंड क्रो ने तो बताया था कि गर्भावस्था के प्रारंभ से लेकर किशोरावस्था के प्रारंभ तक, लेकिन ये बताते हैं कि जन्म से जन्म के पूर्व से लेकर के किशोरावस्था तक क्या होता है, बाल विकास होता है, बाल विकास कहलाता है। तो ये अवस्थाएं बताई बर्क ने। तो बाल मनोविज्ञान का जनक पेस्टोलॉजी को माना जाता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। बाल विकास आंदोलन का जनक स्टैनली हॉल को माना जाता है। बाल विकास आंदोलन का जनक कौन? Stanley Hall. और बाल मनोविज्ञान के जनक क्यों कहा जाता था पेस्टोलॉजी को? क्योंकि उन्होंने अपने बच्चे पर अध्ययन किया था, साढ़े तीन साल के बच्चे पर। तो ये आपको ध्यान रखना है। बेबी बायोग्राफी पुस्तक में उन्होंने उसका वर्णन किया था। तो बाल मनोविज्ञान के जनक कौन? पेस्टोलॉजी। और बाल विकास आंदोलन का जनक कौन? स्टैनली हॉल, क्योंकि स्टैनली हॉल ने अमेरिका में सबसे पहले बाल विकास आंदोलन चलाया था।
अब हम बात करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर आप देखोगे भारत देश में बाल मनोविज्ञान या बाल विकास के अध्ययन की शुरुआत कब से होती है? 1930 में। तो भारत में जो है 1930 से बाल मनोविज्ञान की बात स्टार्ट होगी। बाल विकास या बाल मनोविज्ञान की मैं बात करूँ तो दोनों के बारे में जो है सबसे पहले भारत में शुरुआत हुई 1930 में। देखिए यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है बाल मनोविज्ञान क्या होता है और बाल विकास क्या होता है। बाल मनोविज्ञान में मैंने आपको बताया कि जन्म के बाद की अवस्थाओं का अध्ययन किया जाता है, जबकि बाल विकास में गर्भावस्था से लेकर और जन्म के बाद की अवस्थाओं का अध्ययन किया जाता है। अब यहाँ पर एक बालक के विकास में जो है किसका योगदान होता है, ये बात जो है एक बार क्वेश्चन इसका पूछा गया है कि बालक के विकास में बच्चे का विकास जो होता है उसमें किन किन चीज़ों का योगदान होता है, ये आपको ध्यान रखना है। एक तो वंशक्रम का और एक होता है वातावरण का। वंशक्रम का मतलब हो गया यहाँ पर वंशानुगति का, अर्थात हेरिडिटी का। तो यहाँ पर वंशक्रम का और दूसरा वातावरण एनवायरनमेंट का भी प्रभाव पड़ता है बच्चे के विकास पर। तो ये दो बातें आपको ध्यान रखनी है। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि बच्चे के विकास में निम्न में से योगदान होता है वातावरण का, दूसरा ऑप्शन वंशक्रम का, तीसरा वंशक्रम और वातावरण वातावरण दोनों का, चौथा ऑप्शन जो है इनमें से कोई नहीं। तो ये आपको ध्यान रखना है, वंशक्रम और वातावरण दोनों का जो है बालक के विकास में योगदान होता है। अब यहाँ पर आप देखोगे वुडवर्थ के अनुसार क्या परिभाषा बताई गई बाल विकास की। तो वुडवर्थ ने क्या बताया, मैंने अभी तक आपको बाल विकास की दो परिभाषाएँ बताई हैं, एक क्रो एंड क्रो की और एक बर्क की। तीसरी मैं बात करूँगा वुडवर्थ की, बर्क के बाद वुडवर्थ। वुडवर्थ जो है ये एक बालक के विकास में उसके वंशक्रम और वातावरण की भूमिका को महत्वपूर्ण मानते हैं। वुडवर्थ कहते हैं कि जो बच्चे का विकास होता है वो होता है वंशक्रम इंटू वातावरण के गुणनफल के बराबर। तो बाल विकास बराबर वंशक्रम इंटू वातावरण, मतलब वंशक्रम और वातावरण के गुणनफल के बराबर होता है, ये आपको ध्यान रखनी है। तो वुडवर्थ की परिभाषा जो है वो आपको याद रखनी है, बाल विकास बराबर वंशक्रम इंटू वातावरण। ये एक बार क्वेश्चन पूछा गया है कि वुडवर्थ ने जो बाल विकास की परिभाषा बताई है वो वंशक्रम और वातावरण का गुणनफल बताया है। वुडवर्थ का मानना है कि एक बालक का विकास उसके वंशक्रम एवं वातावरण का गुणनफल होता है। अब मैं यहाँ पर बात करूँगा बालक के विकास में वंशक्रम की किस प्रकार भूमिकाएँ होती हैं, उस प्रकार से मैं जो है आपको समझाने वाला हूँ कि किस प्रकार बालक के विकास में वंशक्रम महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, माता पिता से पीढ़ी दर पीढ़ी जो है गुणों का संतानों में आगमन ही जो है वंशक्रम होता है। मतलब माता पिता से बच्चों में जो गुण जाते हैं वो वंशक्रम होता है। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे, माता पिता से पीढ़ी दर पीढ़ी अपने संतानों में जो गुण जाते हैं, जो अच्छे अच्छे करेक्टर्स जाते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, वंशक्रम। तो करेक्टर कैसे भी हों, अच्छे हों या बुरे हों, वो वंशक्रम में ही आते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। माता पिता से पीढ़ी दर पीढ़ी गुणों का संतानों में आगमन। तो साइंस में आप जानते होंगे किस प्रकार से जो है पीढ़ी दर पीढ़ी जो है गुणों का आगमन होता है। तो मानव जीवन का प्रारंभ की मैं बात करता हूँ तो मनुष्य का जीवन जब प्रारंभ होता है तो एक माता और पिता के संयोग से गुणसूत्रों का जो स्थानांतरण होता है एवं संयोग होता है, जिससे कि हमारे जीवन की शुरुआत होती है। तो माता पिता से जो है गुणसूत्र जो है बच्चे में जाते हैं। जब मान मनुष्य में जो है छियालीस गुणसूत्र होते हैं, जिनमें से तेईस गुणसूत्र माता से और तेईस जो है पिता से आते हैं। तो एक मानव कोशिका की मैं बात करूँ तो उसमें कुल छियालीस गुणसूत्र होते हैं। अब किस प्रकार जो है वंशक्रम भूमिका निभाता है तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ, माता इधर है यहाँ पर पिता। तो माता से जो है तेईस गुणसूत्र जो है बच्चे में आते हैं और पिता से भी तेईस गुणसूत्र जो है बच्चे में आते हैं। अब देखिए ये तेईस गुणसूत्र जो है यहाँ पर यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, इधर से तेईस गुणसूत्र आए और इधर पिता से भी तेईस गुणसूत्र आते हैं, तो छियालीस गुणसूत्र यहाँ पर इकट्ठे हो गए। तो यहाँ पर जायगोट जो बना उसमें कितने गुणसूत्र आ गए, यहाँ पर छियालीस गुणसूत्र आ गए, जिसे हम संयुक्त कोश भी कह देते हैं। जाई जाइगोट जो होता है इसे हम युग्मनज कहते हैं या फिर इसको संयुक्त कोश के नाम से भी कहते हैं। संयुक्त कोश का मतलब इधर से तेईस गुणसूत्र, दूसरे भी तेईस गुणसूत्र आए और दोनों के संयुक्त होने से जो कोश बना उसे संयुक्त कोश हम कह देंगे। अब देखिए तेईस गुणसूत्रों में जो है मैंने यहाँ पर बात करी है जनन कोश, अर्धकोश, मातृकोश। इसे हम जनन कोश, अर्धकोश और पितृकोश के नाम से भी जानते हैं। देखिए जनन कोश, मातृकोश और अर्धकोश ये माता से आए हैं और जनन कोश, अर्धकोश, पितृकोश ये पिता से आए हैं, इस वजह से इनको हम बोलते हैं। अब जो ये जाइगोट बना है ये एक सुई के नोक के आकार की एक संरचना होती है। सुई की नोक जो होती है उतनी ही आकार जो है इसका होता है जाइगोट का। इसी एक आकार से हमारे जीवन की जो है शुरुआत होती है। अब देखिए डायग्राम में तो आपको बड़ा दिख रहा होगा, लेकिन सुई की जितनी नोक होती है उसके बराबर जाइगोट की संरचना होती है। तो इसकी शुरुआत जो है हमारे जीवन की जो शुरुआत होती है वो जाइगोट से होती है। इस प्रकार वंशक्रम का महत्वपूर्ण योगदान होता है बाल विकास में। सर्वप्रथम मैं बात करूँ माता और पिता की ओर से आने वाले तेईस तेईस गुणसूत्र या जनन कोश मिलकर के एक संयुक्त कोश का निर्माण करते हैं। तेईस तेईस जो गुणसूत्र आए इनको हम जनन कोश भी कह देते हैं। माता से आए हैं इस वजह से मातृकोश, पिता से आए हैं तो पितृकोश के नाम से हम जानते हैं। और अर्धकोश क्यों कहते हैं, क्योंकि ये तेईस तेईस होते हैं ना, छियालीस में से आधे आधे आए। देखिए पहले छियालीस गुणसूत्र थे माता में, उसमें से तेईस गुणसूत्र आए, इस वजह से इनको अर्धकोश कह दिया, जनन कोश कहते हैं और मातृकोश भी कह देते हैं, माता से आए हैं इस वजह से। और इधर तेईस गुणसूत्र जो आए पिता से इनको हम जनन कोश कह दिया, इधर से इनको अर्धकोश क्योंकि छियालीस में से आधे हुए हैं तो अर्धकोश हो गया, पितृकोश पिता से आए हैं इस वजह से इनको पितृकोश कहते हैं।
तो सर्वप्रथम माता पिता की ओर से आने वाले तेईस तेईस गुणसूत्र या फिर जनन कोश मिलकर के एक संयुक्त कोश का निर्माण करते हैं। संयुक्त कोश का मतलब यहाँ पर जाइगोट का निर्माण करते हैं, जिसे जाइगोट कहते हैं। इसी जाइगोट से मानव जीवन की शुरुआत होती है, जो कि एक कोशिका के रूप में होती है। तो जाइगोट एक कोशिका मानी जाती है, तो यहाँ से जो है मानव जीवन की शुरुआत प्रारंभ हो जाती है। तो मानव शरीर एवं लिंग निर्धारण में वंशक्रम की किस प्रकार भूमिका होती है, उसके बारे में मैं बात करने वाला हूँ। देखिए, मैंने वंशक्रम और वातावरण दो चीज़ें बताई है आपको, जो कि बाल विकास में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। तो यहाँ पर मैं वंशक्रम की बात कर रहा हूँ। तो मानव के शरीर और लिंग जब निर्धारण होता है, सेक्स डिटर्मिनेशन जब होता है, तो उस समय वंशक्रम की क्या भूमिका होती है। देखिए, माता से तेईस गुणसूत्र आते हैं और तेईस गुणसूत्रों में बाईस गुणसूत्र जो होते हैं वो काय गुणसूत्र कहलाते हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, एलिंग गुणसूत्र या काय गुणसूत्र भी हम कह देते हैं, ऑटोसोम के नाम से इन्हें हम जानते हैं। एक गुणसूत्र जो होता है उसे हम लिंग गुणसूत्र कहते हैं और एलोसोम के नाम से इसे हम जानते हैं। अब देखिए, जो लिंग गुणसूत्र होता है इसे हम सेक्स क्रोमोसोम के नाम से जानते हैं या फिर एलोसोम भी कह देते हैं। देखिए, एलोसोम की स्पेलिंग लिख देता हूँ। जो लिंग गुणसूत्र होते हैं उनको हम एलोसोम के नाम से जानते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। जबकि जो एलिंग गुणसूत्र होते हैं उनको हम ऑटोसोम कहते हैं। ऑटोसोम नीचे वाला जो है ऑटोसोम है, ये एलिंग गुणसूत्रों को ऑटोसोम के नाम से हम जानते हैं। और जो लिंग गुणसूत्र होते हैं उनको एलोसोम हम कहते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब यहाँ पर मैंने बात करी है माता की, अब पिता की मैं बात करूँ तो पिता में जो तेईस गुणसूत्र आते हैं पिता से, उनमें से बाईस गुणसूत्र जो होते हैं वो भी काय गुणसूत्र होते हैं, अर्थात शरीर के निर्माण में वो भागीदारी निभाते हैं। टोटल जो है यहाँ पर मैं बात करूँ बाईस और बाईस जो होते हैं चौवालीस गुणसूत्र होते हैं पिता में, जो कि कैसे होते हैं, एलिंग गुणसूत्र होते हैं। बाकी जो दो गुणसूत्र होंगे वो तेईस में से एक गुणसूत्र जो होगा, और, और टोटल में बात करूँ छियालीस में से दो गुणसूत्र कैसे होते हैं, लिंग गुणसूत्र होते हैं। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा जो कि लिंग के निर्धारण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको अभी तक यही बात करी है, माता से जो है तेईस गुणसूत्र आए, जिनमें से बाईस गुणसूत्र जो होते हैं वो कायिक होते हैं, कायिक गुणसूत्र बोलते हैं उनको हम, एलिंग गुणसूत्र, और एक गुणसूत्र जो होता है उसे हम लिंग गुणसूत्र कहते हैं। पिता से जो तेईस गुणसूत्र आए उनमें से बाईस गुणसूत्र जो होते हैं वो भी कायिक गुणसूत्र, एक गुणसूत्र जो होता है वो लिंग गुणसूत्र यहाँ पर होता है। तो इस पर, इस प्रकार मैं बात करूँ यहाँ पर जो छियालीस होते हैं वो तेईस तेईस के जोड़े हो गए, तो तेईस में से चौवालीस, छियालीस जो गुणसूत्र होते हैं उनमें से चौवालीस गुणसूत्र एलिंग गुणसूत्र जो कि शरीर के निर्माण को जो है शरीर निर्माण में भागीदारी निभाते हैं, जबकि जो दो गुणसूत्र होते हैं वो लिंग गुणसूत्र कहलाते हैं। छियालीस में से दो गुणसूत्र लिंग गुणसूत्र होते हैं और तेईस में से कितना होगा, एक लिंग गुणसूत्र। तो माता पिता की ओर से आने वाले बाईस बाईस गुणसूत्र काय गुणसूत्र कहलाते हैं, जो कि हमारे शरीर के निर्माण में सहायता निभाते हैं, तथा एक एक गुणसूत्र जो है वो लिंग गुणसूत्र होते हैं, जो कि हमारे लिंग के निर्धारण में सहयोग करते हैं। तो मैंने अभी तक आपको यही बात बताई है, छियालीस गुणसूत्रों में से बाईस बाईस तो हो गए दोनों के कायिक गुणसूत्र और एक एक गुणसूत्र लिंग गुणसूत्र होता है।
<coughs> बालक बालिका के रूप में अब निर्धारण किस प्रकार होता है, किस प्रकार बालक का बनता है और किस प्रकार बालिका बनती है। अब देखिए, सबसे पहले मैं बात करता हूँ, माता में जो है एक्स एक्स गुणसूत्र होते हैं, जबकि पिता में एक्स वाई गुणसूत्र होते हैं। माता के गुणसूत्र सेम होते हैं एक्स एक्स, जो कि लिंग गुणसूत्र होते हैं, एक्स वाई ये भी लिंग गुणसूत्र होते हैं, लेकिन ये पिता में होते हैं। अब देखिए, माता के जो एक्स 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 गुणसूत्र थे उनकी मैं बात करूँ तो एक्स प्लस एक्स, इधर से जो है माता से एक एक्स आया, इधर पिता से एक एक्स आया, तो क्या बन गया, एक्स एक्स बन गया, अर्थात एक्स प्लस एक्स बना। और एक्स प्लस एक्स जो होता है वो एक्स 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 को मैंने बोल दिया यहाँ पर, ये बालिका होती है। मतलब जब दोनों एक्स गुणसूत्रों का क्रॉस होता है तो उस समय बालिका बनती है। और जब एक्स इधर से माता से एक्स क्रोमोसोम, इधर से पिता से वाई आया तो एक्स प्लस वाई बन गया, मतलब एक्स वाई बन गया, जो कि बालक का जो है रूप लेता है। तो यहाँ पर एक्स एक्स गुणसूत्र से बालिका और एक्स वाई से यहाँ पर बालक का निर्धारण होता है। तो यहाँ पर समझ गए होंगे आप, जब पिता का वाई क्रॉस करेगा तो माँ जो है पिता का वाई क्रॉस जब माता के एक्स से करेगा तो उस समय बालक बनता है, लड़का बनता है, जबकि माता का एक्स और पिता का एक्स जब क्रॉस करते हैं तो बालिका बनती है एक्स एक्स, जिस क्रोमोसोम हम जिसे बोलते हैं। तो लिंग के निर्धारण में पिता का महत्वपूर्ण योगदान होता है, क्योंकि पिता का यदि वाई गुणसूत्र क्रॉस करेगा तभी बालक बनेगा, और पिता का एक्स गुणसूत्र क्रॉस करेगा तो बालिका बनेगी। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। और एक बात और बता देता हूँ, एक्स गुणसूत्र हमेशा लंबे होते हैं और वाई गुणसूत्र जो है छोटे या बौने या गोल माने जाते हैं। ठीक है, तो एक्स क्रोमोसोम लंबे होते हैं। देखिए एक्स क्रोमोसोम इस प्रकार लंबे हो सकते हैं, जबकि वाई क्रोमोसोम गोल होता है। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया होगा, ये एक्स क्रोमोसोम हो गया, ये वाई क्रोमोसोम। तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ, जब माता और पिता के संयोग से हमारे जीवन की शुरुआत होती है तो दोनों की ओर से आने वाले एक्स गुणसूत्र बालक बालिका बनाते हैं तथा एक्स वाई गुणसूत्र बालक के रूप में लिंग का निर्धारण करते हैं। दोनों लंबे गुणसूत्र जो होंगे, दोनों लंबे का मतलब एक्स एक्स क्रोमोसोम जब दोनों होंगे तो उसे बालिका कहेंगे, तथा एक लंबा और एक बोनो क्रोमोसोम होगा तो बालक का निर्माण होगा। देखिए मैंने आपको बताया था, ये मान लीजिए कोई लंबा क्रोमोसोम है, ये एक्स क्रोमोसोम है, गोल वाला है वाई। अब देखिए अब ये दोनों एक्स और वाई दोनों आ गए तो इसका मतलब लड़का है। यदि एक्स एक्स दोनों लंबे होते तो इसका मतलब क्या होता, एक्स एक्स क्रोमोसोम और ये बालिका का रूप जो है लेता है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। तो अन्य क्षेत्रों में भी वंशक्रम जो है महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जैसे कि हमारी मानसिकता जो बन जाती है, मेंटेलिटी, उसके निर्माण में भी, हमारे मस्तिष्क के निर्माण में भी वंशक्रम का महत्वपूर्ण योगदान रहता है। मान लीजिए जो है कोई टैलेंटेड आदमी है तो उसका बच्चा जो है टैलेंटेड हो सकता है, क्योंकि मानसिकता के निर्माण में भी महत्वपूर्ण, या फिर उसका जो पूर्वज कोई टैलेंटेड रहा हो तो उसका जो है संतानों में भी कोई टैलेंटेड हो सकता है। तो यहाँ पर उनकी मानसिकता के निर्माण में भी ये वंशक्रम महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। मानसिक स्वास्थ्य या शारीरिक स्वास्थ्य जो है ये भी वंशक्रम पर निर्भर रहता है।
शरीर की संरचना एवं रंग रूप एवं कद, ये भी जो है इसकी भी मैं बात करूँ तो ये भी जो है किस पर वंशक्रम पर निर्भर करता है। शरीर की संरचना कैसी है, रंग रूप कैसा है, कद कैसा है, तो ये भी अपनी जो है माता पिता से आता है। अपने मेंडल के नियम पढ़े होंगे, जिनमें जो है प्रभाविता का नियम आपने पढ़ा होगा, जिसमें बताया जाता है कि एफ वन पीढ़ी में जो है लक्षण प्रकट होते हैं, मतलब जो प्रभावी होते हैं वही लक्षण प्रकट होते हैं। तो माता पिता के प्रभावी लक्षण ही संतान में प्रकट होते हैं। तो उनसे जो है माता पिता में मान लीजिए कोई अच्छा रंग रूप था तो अच्छा रंग रूप प्रकट हो सकता है, लंबा कद था तो लंबा कद पैदा हो सकता है। तो इस प्रकार वंशक्रम जो है ये भूमिका निभाता है। परिपक्वता के विकास में भी मैच्योरिटी भी जो है वंशक्रम पर निर्भर करता है, इसमें भी कभी-कभी महत्वपूर्ण भूमिका निभा देता है। कार्य व्यवहार और व्यवसाय, ये दोनों भी जो है वंशक्रम पर निर्भर करता है। वैचारिक, संवेगात्मक, नैतिक एवं अभिवृत्ति के क्षेत्र में, तो वैचारिक, संवेगात्मक, नैतिक एवं जो है, वैचारिक का मतलब होता है विचार, और संवेगात्मक यहाँ पर समझ गए होंगे आप, संवेग का मतलब गुस्सा, भय, डर वगैरह। तो ये भी जो है यदि किसी का बाप डरपोक है तो कहते हैं कि सामान्यतया उसका लड़का भी जो है डरपोक होता है, लेकिन जो है ऐसा हमेशा नहीं होता है, ये कभी-कभी जो है ये वंशक्रम पर भी निर्भर करता है। तो वैचारिक, संवेगात्मक, नैतिक एवं अभिवृत्ति, इन इनके क्षेत्र में भी जो है वंशक्रम महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो वंशक्रम जो है यहाँ पर ध्यान रखना है आपको। हमारी मानसिकता के निर्माण में मानसिक या शारीरिक स्वास्थ्य जो है ये भी इस पर निर्भर करता है। शरीर की संरचना, कद एवं जो है रंग रूप पर भी ये निर्भर करता है। परिपक्वता के विकास में, कार्य व्यवहार व्यवसाय में, वैचारिक, संवेगात्मक, नैतिक एवं अभिवृत्ति के क्षेत्र में भी ये योगदान देता है। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर बालक के विकास में वातावरण की क्या भूमिका रही है, उसके बारे में मैं बात करूँगा। तो बालक के विकास में वातावरण की भूमिका की मैं बात करूँ तो एक बालक के विकास में प्राकृतिक एवं सामाजिक कारकों का जो प्रभाव देखा जाता है, सरल शब्दों में उसे हम क्या कहते हैं, वातावरण कह सकते हैं। तो प्राकृतिक और सामाजिक जो कारक होते हैं, सोशल फैक्टर्स या फिर प्राकृतिक नेचुरल फैक्टर्स, ये दोनों जो है वातावरण कहलाते हैं। तो प्राकृतिक मतलब प्रकृति के द्वारा जो प्रभाव पड़ता है बच्चे के विकास में, वो भी जो है वातावरण के वातावरण में आता है। और सामाजिक कारक जो होते हैं, समाज की वजह से जो है, आसपास के वातावरण की वजह से जो बच्चे पर प्रभाव पड़ता है बच्चे के विकास पर, तो वो भी जो है यहाँ पर वातावरण में ही शामिल किया जाता है। तो प्राकृतिक और सामाजिक ये दोनों कारक आपको याद रखने हैं, ये दोनों ही वातावरण के रूप में जाने जाते हैं। देखिए अब कोई बच्चा जो है मान लीजिए जिस प्रकार के लोगों की संगति में रहेगा, जिस प्रकार के समाज में रहेगा, उसी प्रकार का बच्चे का विकास होगा। और प्राकृतिक कारक भी जो है काफ़ी नेचुरल फैक्टर्स भी जो है इस पर निर्भर करते हैं। जैसे चीन में जो लोग पैदा होते हैं उनका चेहरा आपने देखा होगा गोल से मुँह के होते हैं, अलग ही टाइप का उनका चेहरा होता है। तो प्राकृतिक जो है वो प्रभाव भी इन पर पड़ता है बालक के विकास पर। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे प्राकृतिक और सामाजिक कारक दोनों का जो है बालक के विकास पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है, जिन्हें हम वातावरण के रूप में जानते हैं। तो प्राकृतिक कारक, सामाजिक कारक, इन दोनों को हम वातावरण के रूप में जानते हैं।
अब वुडवर्थ की मैं बात करूँ तो उन्होंने बताया कि वे सभी तत्व जो जन्म से ही हमें प्रभावित करना प्रारंभ कर देते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? वातावरण कहते हैं। तो वुडवर्थ ने वातावरण की क्या परिभाषा दी? इन्होंने बताया कि जो हमको जन्म से ही जो प्रभावित करने वाले तत्व हैं, वही हमको, वही जो है वातावरण कहलाते हैं। तो वे तत्व जो हमको जन्म से ही जो हमारे विकास पर प्रभाव डालते हैं, वो तत्व क्या कहलाते हैं? वातावरण कहलाते हैं। तो ये वुडवर्थ ने परिभाषा दी। अब मैं बात कर रहा हूँ जिम्बर्ट ने क्या बताया वातावरण के बारे में। इन्होंने कहा कि वे सभी वस्तुएँ जो हमारे चारों ओर से हमको घेरे हुई हुई है एवं जो जन्म से लेकर मृत्यु तक प्रभावित हमको करती रहती हैं, वही वातावरण कहलाता है। तो जिम्बर्ट क्या कहलाता, कहता है? जिम्बर्ट कहता है कि जन्म से मृत्यु तक जो भी चीज़ें हमको प्रभावित करती हैं, जिम्बर्ट, यहाँ पर ध्यान रखना, जा से जन्म ध्यान रख लेना, जन्म मतलब जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक जो भी चीज़ें हमको प्रभावित करती हैं मृत्यु तक, उनको हम जो है क्या कह देते हैं, वातावरण के नाम से जानते हैं। तो जिम्बर्ट की आपने परिभाषा जो है जान ली होगी। तो रॉस की मैं बात करूँ तो रॉस ने बताया कि वातावरण वह बाह्य शक्ति होती है जो बालक को जन्म से ही प्रभावित करने लगती है। मतलब बच्चे को जन्म से ही जो प्रभावित करती हैं जो चीज़ें, वही क्या कहलाती है, वातावरण कहलाती है। वातावरण वह बाह्य शक्ति है जो बालक को जन्म से ही प्रभावित करने लगती है। तो ये भी रॉस की परिभाषा थी। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे, रॉस ने तो बताया बाह्य शक्ति वातावरण को, क्या बताया, एक बाह्य शक्ति, जबकि वुडवर्थ ने बताया था तत्व। वुडवर्थ ने बताया कि वे तत्व जो जन्म से ही बालक को प्रारंभ कर, बा, बालक के विकास को प्रभावित करना प्रारंभ करते हैं, वो क्या कहलाते हैं, वातावरण। जबकि रॉस ने बताया कि वह बाह्य शक्ति जो बालक को जन्म से ही प्रभावित करने लगती है। देखिए परिभाषा आपको सेम लगेगी लेकिन अंतर इनमें है। वुडवर्थ ने बताया कि तत्व बताया इन्होंने कि वे तत्व जो वातावरण से, जो जन्म से ही बच्चे को प्रभावित करना प्रारंभ करते हैं वो वातावरण कहलाते हैं। जबकि रॉस ने बताया कि वह बाह्य शक्ति जो बालक को जन्म से ही प्रभावित करने लगती है। जबकि जिम्बर्ट ने बताया कि वे सभी वस्तुएँ जो हमारे चारों ओर से हमको घेरे हुई हैं और जन्म से मृत्यु तक हम हमको जो है प्रभावित करती हैं, वो वातावरण कहलाते हैं। अब कुछ महत्वपूर्ण जो वातावरणीय कारक हैं जो बालक के विकास पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालते हैं, उन कारक या घटक घटकों की मैं बात करूंगा, कंपोनेंट्स की मैं बात करने वाला हूं। कौन-कौन से कंपोनेंट्स या एनवायरमेंटल फैक्टर्स जो है वो बालक के विकास को प्रभावित करते हैं। जन्म स्थान की मैं बात करूं तो किसी भी बालक का विकास उसके जन्म स्थान से संबंधित ग्रह नक्षत्र, चंद्रमा और सूर्य की गति से भी प्रभावित होता है। तो बालक के विकास पर ग्रह नक्षत्रों का भी प्रभाव पड़ता है, चंद्रमा और सूर्य की गति का भी प्रभाव पड़ता है और उसके जन्म स्थान का भी प्रभाव पड़ता है। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे, तो जन्म स्थान का भी प्रभाव पड़ता है क्योंकि वहाँ पर ग्रह नक्षत्र और चंद्रमा और सूर्य की गति से जो है बच्चे का विकास जो है प्रभावित होता है। अब यहाँ पर पहली मैंने बात करी बच्चे के विकास पर जन्म स्थान की, दूसरी में जन्म के क्रम की मैं बात करूँ तो यहाँ पर ऐसा माना जाता है कि एक बालक का जन्म क्रम भी उसके विकास को प्रभावित करता है। जैसे कि एक विशेष शोध में निष्कर्ष प्राप्त हुआ कि पहली और अंतिम संतान की अपेक्षा बीच वाली संतानों का विकास अच्छा माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि पहला बच्चा जो होता है उसका विकास और अंतिम बच्चा जो होता है उसका विकास उनका विकास अच्छा नहीं होता। लेकिन जो बीच वाले होते हैं, जैसे मान लो किसी पिता के पाँच संतान हैं तो पहली संतान और पांचवी संतान, इनका विकास अच्छा नहीं होगा, लेकिन दूसरी, तीसरी और चौथी, इन तीन संतानों का विकास जो है अच्छा माना जाएगा। तो ये एक निष्कर्ष से प्राप्त हुआ था कि जन्म क्रम के पर भी जो है बच्चे के विकास या जन्म क्रम पर भी प्रभाव पड़ता है। तो जन्म क्रम का मतलब बच्चे का जो है कौन सा नंबर का बच्चा है, कौन से नंबर पर उसका जन्म हुआ है, तो जन्म क्रम भी इस पर प्रभाव डालता है। तो एक हो गया जन्म स्थान, दूसरा हो गया यहाँ पर जन्म क्रम। तीसरी मैं बात करता हूँ यहाँ पर पोषण। अब पोषण किस प्रकार से इस पर प्रभाव डालता है उसकी मैं बात करूँ तो यहाँ पर पोषण जो है एक बालक को जो भी खाने पीने की चीज़ें मिलती हैं, दी जाती हैं, वो भी बच्चे के विकास को प्रभाव जो है प्रभावित करता है। मतलब एक बालक को जो भी खाने पीने के लिए दिया जाता है उसे हम पोषण कहते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि उसमें सभी प्रकार के आवश्यक पोषक तत्व मौजूद हों। अगला है यहाँ पर है परिवार का वातावरण भी बच्चे के विकास को प्रभावित करता है। शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और नैतिक विकास प्रभावित होता है। जिस प्रकार के परिवार में जन्म लेगा विकास बच्चे का उसी प्रकार से होता है। विद्यालय का वातावरण भी जो है बच्चे के विकास को प्रभावित करता है कि किसी विद्यालय का माहौल अच्छा है तो बच्चे का विकास अच्छा होगा, बालकों के प्रति उनकी समझ भी अच्छी होगी। तो यहाँ पर ये बात भी आपको समझ लेनी है। तो परिवार का भी जो है महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। अच्छे लोगों का परिवार होगा तो उसमें बच्चा जो है ऑटोमेटिक उसमें अच्छे गुणों का विकास होगा। अच्छा विद्यालय होगा, विद्यालय का माहौल अच्छा होगा तो बच्चे का भी जो है व्यवहार अच्छा होगा, आदर्श विद्यार्थी बनेगा। और खेल का मैदान जो है ये भी बच्चे पर जो है महत्वपूर्ण प्रभाव डालता है। बालक के शारीरिक मानसिक विकास में भी जो है खेल का महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है। ऐसा मानते हैं कि जो बच्चा खेलने में ज़्यादा सक्रिय रहता है, एक्टिव रहता है, उस वो ज़्यादा बुद्धिमान होता है। इससे भी अधिक बालक के समाजीकरण में इसका जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो खेल जो है ये भी बच्चे को जो है महत्वपूर्ण प्रभाव डालता है इस बालक के विकास पर। शारीरिक और मानसिक दोनों प्रकार का विकास जो है खेल से होता है। और सामाजिक जो सामाजिकता जो है बच्चे में जो समाजीकरण है, अर्थात बच्चे का जो व्यवहार है वो भी खेल से जो है बढ़ता है। खेलने से जो है काफ़ी लोगों के संपर्क में रहेगा, काफ़ी अपने साथ साथ के बच्चों के जो है संपर्क में रहेगा तो उसका जो है व्यवहार भी अच्छा रहेगा। मित्र मंडली का भी जो है बालक के विकास पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है कि किस प्रकार के जो उसके मित्र हैं वो कैसे हैं। अच्छे मित्र हैं तो अच्छा आचरण होगा बच्चे का, और बुरे बुरे मित्र हैं तो बुरा ही आचरण होगा, व्यवहार भी उसका बुरा हो जाएगा। तो आचरण और व्यवहार उनके विकास को भी ये मित्र मंडली प्रभावित करती है। समुद्र तल से दूरी, समुद्र तल के आसपास के लोगों की अपेक्षा दूर रहने वाले लोगों का विकास अच्छा माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि समुद्र तल के पास जितना जो है नज़दीकी होती है, जो लोग मान लो समुद्र तल के पास बसे हुए हैं उनके बच्चों का विकास अच्छा नहीं माना जाता है, अच्छा नहीं होता, जबकि दूर वाले जो बच्चे हैं उनका विकास अच्छा माना जाता है। अगली मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर भौगोलिक वातावरण। तो मरुस्थल, मैदान, पहाड़ या भूमध्य रेखा के समीपता या दूरी जैसी भौगोलिक वातावरण भी एक बालक के विकास को प्रभावित करता है। मतलब यदि भौगोलिक वातावरण जैसे कि मरुस्थल पास में है या मैदान है या पहाड़ है या भूमध्य रेखा के पास लोग बसे हुए हैं, मतलब जहाँ पर ज़्यादा गर्मी पड़ती है, तो वहाँ जो है उनके बच्चों का विकास जो है अलग ही माना जाता है और जो दूर होते हैं, इनसे दूर बसे होते हैं, उनका विकास ज़्यादा अच्छा माना जाता है। तो मरुस्थल, मैदान, पहाड़, भूमध्य रेखा के जो समीप बसे होते हैं, भौगोलिक वातावरण भी एक बालक के विकास को प्रभावित करता है। तो यहाँ पर मैंने जो है कुछ महत्वपूर्ण कारक बताए आपको जो बाल विकास को प्रभावित करते हैं। सबसे पहले मैंने आपसे बात करी जन्म स्थान की, उसके बाद मैंने जन्म के क्रम की बात करी, उसके बाद मैंने पोषण की बात करी, उसके बाद मैंने परिवार के वातावरण की, फिर विद्यालय के वातावरण की, खेल के मैदान की, मित्र मंडली की, समुद्र तल से दूरी की और भौगोलिक वातावरण की। तो ये चीज़ें भी बच्चे के विकास को प्रभावित करती हैं। अब मैं यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ बालक के विकास से संबंधित कुछ सिद्धांत दिए गए हैं। जीव विज्ञान से संबंधित विकास के कुछ महत्वपूर्ण यहाँ पर सिद्धांत दिए गए हैं। उन सिद्धांतों की मैं बात करूँगा कि कौन-कौन से सिद्धांत जो हैं बालक के विकास से संबंधित दिए गए हैं और बायोलॉजी से रिलेटेड भी कुछ विकास के सिद्धांत यहाँ पर बताए गए हैं, उनकी बात भी मैं करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं बाल विकास के सिद्धांतों में पहली बात करता हूँ मैं समानता या समरूपता या फिर समान प्रतिमान का सिद्धांत। समानता या समरूपता या समान प्रतिमान का सिद्धांत जो है सोरेन सर के, सोरेनसन के द्वारा दिया गया। तो समानता या फिर समरूपता या समान प्रतिमान का सिद्धांत जो है किसने दिया था? सोरेनसन ने। अब साथियों यहाँ पर आपको ये बात ध्यान रखनी है कि किसने कौन सा सिद्धांत दिया, ये बात आपको याद रखनी है क्योंकि ये सीधे सीधे पूछे जा सकते हैं। अब यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ इस सिद्धांत के बारे में, समानता या समरूपता या समान प्रतिमान का सिद्धांत क्या कहता है। इस सिद्धांत के अनुसार सभी सजीव प्राणी जो होते हैं अपने समान प्रतिमान वाली संतानों को ही जन्म देते हैं। जैसे कि मनुष्य से हमेशा मनुष्य का जन्म होता है, पशु से पशु का जन्म होता है और पक्षी से हमेशा पक्षी का जन्म होता है। तो ये आप समझ गए होंगे, समान प्रतिमान का जन्म जो है, समान प्रतिमान वाली संतानों का ही जन्म होता है। समान प्रतिमान का मतलब हो गया मनुष्य से जैसे मनुष्य बनता है, पशु से जैसे पशु बनता है, पक्षी से जैसे पक्षी बनता है। तो इस प्रकार जो है ये बात जो बताई गई थी ये सोरेनसन ने बताई थी और इस सिद्धांत का नाम रख दिया समानता का सिद्धांत या फिर समरूपता का सिद्धांत। समानता का मतलब एक जैसे समान जो है संतानें होती हैं, मतलब मनुष्य है तो मनुष्य होगा, पशु है तो पशु। समरूपता का मतलब रूप समान होगा, मनुष्य के मनुष्य, पशु का पशु बनेगा, पक्षी का पक्षी। समान प्रतिमान का मतलब हो गया मनुष्य का मनुष्य, पशु का पशु। तो यहाँ पर ये बात आपको ध्यान रखनी है, समानता का या समरूपता का या समान प्रतिमान का सिद्धांत किसने दिया? ये सोरेनसन के द्वारा दिया गया। दूसरा सिद्धांत यहाँ पर दिया गया बाल विकास के बारे में, वो है जनन द्रव्य का सिद्धांत, बीज कोश का सिद्धांत और अमरता का सिद्धांत। इसको हम जनन द्रव्य का सिद्धांत कह देते हैं, बीज कोश का सिद्धांत कह देते हैं और अमरता का सिद्धांत इसको कहते हैं। और बीजमैन के द्वारा ये सिद्धांत दिया गया। जनन द्रव्य का सिद्धांत, बीज कोश का सिद्धांत, अमरता का सिद्धांत। जनन द्रव्य का सिद्धांत बीज कोश का सिद्धांत, अमरता का सिद्धांत, ये सिद्धांत किसने दिया? बीजमैन के द्वारा ये सिद्धांत दिया गया। जनन द्रव्य का सिद्धांत, बीज कोश का सिद्धांत, अमरता का। जनन द्रव्य, बीज कोश और अमरता का सिद्धांत ये किसने दिया था? बीज कोश का सिद्धांत। ये जनन द्रव्य का सिद्धांत आपने बायोलॉजी में भी पढ़ा होगा, ये बीजमैन के द्वारा दिया गया। बीजमैन ने चूहों पर प्रयोग किया था और चूहों पर किस प्रकार जो है प्रयोग के आधार पर इसको दिया गया वो मैं आपको बता बता देता हूँ। बीजमैन ने क्या किया, कई पीढ़ियों तक चूहे की पूंछों को काटा था और काटने के बाद कोई भी पीढ़ी ऐसी नहीं आई कि बिना पूंछ वाली चूहे पैदा हो गए हों। इस आधार पर बीजमैन ने कहा कि हमारा जो जनन द्रव्य बीज कोश जो होता है वो पीढ़ी दर पीढ़ी निरंतर बना रहता है, कभी भी वो समाप्त नहीं होता है। बीजमैन ने क्या किया, एक चूहा लिया और उस चूहे की पूंछ को कई पीढ़ियों तक काटा, मतलब उसकी संतानें कई संतानें होती गई, उसका पुत्र हुआ, उसके पुत्र के भी और पुत्र हुए, परपोते हुए, इस प्रकार चूहे की कई पीढ़ियों का उन्होंने अध्ययन किया और अध्ययन करने के बाद उसको पता चला कि बिना पूंछ कटी हुई संतान पैदा नहीं होती है। इसका मतलब जो जनन द्रव्य था उसका, वो जनन द्रव्य जो है वो हमेशा हर पीढ़ी में पहुंचता रहता है, वो समाप्त नहीं होता है। तो ये बात बताई गई इसके द्वारा, बीजमैन के द्वारा। तो बीजमैन ने कौन सा सिद्धांत दिया? जनन द्रव्य का सिद्धांत या फिर बीज कोश का सिद्धांत या फिर अमर, अमरता का सिद्धांत इसे हम कहते हैं। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तीसरा सिद्धांत जो है बाल विकास के बारे में क्या दिया गया? अर्जित गुणों के संक्रमण का सिद्धांत। अर्जित गुणों के संक्रमण का सिद्धांत दिया गया लेमार्क के द्वारा। विकासवादी वैज्ञानिक लेमार्क इसे हम कहते हैं। तो विकास के बारे में इसने बहुत सारे जो है अध्ययन किए थे, तो इसे विकासवादी वैज्ञानिक भी हम कह देते हैं। तो विकासवादी वैज्ञानिक लेमार्क के द्वारा अर्जित गुणों के संक्रमण का सिद्धांत। अर्जित गुण, अर्जित गुण क्या होते हैं? जिनको हम ग्रहण करते हैं, जिनको हम वातावरण से जो है ग्रहण करते हैं, वो अर्जित गुण होते हैं। जैसे कि जिराफ जो है, जिराफ की गर्दन लंबी होती है, वो कैसे हुई उसकी गर्दन लंबी? पहले क्या था कि का, का, कई काफ़ी टाइम पहले जो है अकाल पड़ा होगा, अकाल पड़ने के कारण जो छोटे पौधे थे वो समाप्त हो गए और बड़े-बड़े जो पौधे थे वो बड़े पौधे जो है वो थोड़े बहुत उनमें जो है हरियाली थी। इस वजह से जिराफ जो है उन बड़े पौधों को खाने के लिए अपनी गर्दन को जो है ऊंचा करता रहा, ऊपर की ओर उठाता रहा और अगले पैरों को भी ऊपर उठाता रहा। इस वजह से धीरे-धीरे जो है अगले पैर बड़े हो गए और उस जिराफ की गर्दन भी लंबी हो गई। तो ऐसा जो है ये जो है लेमार्क ने बताया कि अर्जित गुणों का संक्रमण होता, मतलब अर्जित गुणों को हम धीरे-धीरे प्राप्त करते हैं वातावरण से। अब इसमें क्या बताया उन्होंने कि इस सिद्धांत के अनुसार जो गुण माता-पिता के द्वारा अर्जित किए जाते हैं उन्हीं गुणों को कई बार संतानों में भी प्रकट होने के रूप में देखा जाता है। फिर लेमार्क ने बताया कि अब जैसे वो जिराफ लंबा हो गया तो उसकी गर्दन जैसे लंबी हो गई या पैर जैसे लंबे हो गए, उसी उसके बाद उसकी संतानों में भी वो गुण, गुण जो है प्रकट होने लग गए, मतलब जिराफ की संतानें भी उसी प्रकार लंबी गर्दन वाली, लंबी अगली टांगों वाली जो है पैदा होने लग गई। तो ये बात लेमार्क ने बताई। लेमार्क ने जिराफ की गर्दन का उदाहरण प्रस्तुत किया कि पहले जिराफ की गर्दन छोटी होती थी, परंतु परिस्थितियों के साथ लंबी होने लगी और वर्तमान में भी संतानों में भी लंबी है, ऐसा देखा जा रहा है। तो ये बात अर्जित गुणों के संक्रमण का सिद्धांत लेमार्क के द्वारा दिया गया। ये भी बाल विकास के बारे में महत्वपूर्ण सिद्धांत दिया गया था। अगला है मौलिक गुणों का सिद्धांत, जो कि ग्रेगर जोहन या फिर ग्रेंगार मेंडल इसे हम कई बार कह देते हैं, ग्रेगर जोहन मेंडल भी कह देते हैं, लेकिन मनोविज्ञान में जो है इसको ग्रिंगार मेंडल भी कह देते हैं। तो यहाँ पर ध्यान रखना है आपको, ग्रिंगार या ग्रेगर जोहन मेंडल जो है इन्होंने जो है मटर का, मटर पर प्रयोग किया था, गार्डन पी पर जो है इन्होंने प्रयोग किया गार्डन मटर पर। तो इन्होंने लंबे पौधे वाली जो मटर थी वो ली और दूसरी जो है बौने पौधे वाली मटर ली। उसके बाद समान मात्रा में मटर के बीज पैदा हुए, समान मात्रा में मटर के बीज लिए थे और औसत लंबाई उनकी जो थी मानी गई और 50 परसेंट उनमें औसत थे, 25 परसेंट जो थे लंबे आए और 25 परसेंट बौने पैदा हुए। तो उन्होंने जो है समान मात्रा में जो दोनों लिए थे, लंबे पौधे वाले भी और बौने वाले भी। उसके बाद औसत लंबाई वाले पौधे भी पैदा हुए, औसत लंबाई वाले 50 परसेंट थे और 25 परसेंट जो थे लंबे थे और 25 परसेंट जो थे बहुत ज़्यादा बौने थे। तो 50 परसेंट लंबे और 50 परसेंट बौने। इस सिद्धांत के अनुसार कोई भी संकर प्राणी या किस्म या नस्ल जो है कुछ पीढ़ियों के बाद पुनः अपने वास्तविक गुणों को प्रकट या धारण करती है। मौलिक गुणों के सिद्धांत के अनुसार ऐसा माना जाता है कि नानी के गुण जो है नाती में प्रकट हो जाते हैं। कई बार नानी के गुण नाती में, दादा के गुण जो है पौत्र में प्रकट हो जाते हैं। नानी के गुण जो है नाती में तथा दादा के गुण किसमें प्रकट हो जाते हैं? पौत्र में प्रकट हो जाते हैं। दादा के गुण जो है उसके पौत्र में प्रकट हो होने लग जाते हैं। जैसे किसी के दादा की नाक लंबी थी तो उसका जो नाती है उसकी नाक जो है लंबी हो सकती है। तो दादा के गुण कई बार पोत्रों में भी प्रकट हो सकते हैं और नानी के गुण भी कई बार जो है नाती में प्रकट हो सकते हैं। तो लगातार तीसरी पीढ़ी आते आते जो है वास्तविक गुण प्रकट होने लग गए। तो ये मेंडल का प्रयोग आपने पढ़ा होगा, प्रभावता के नियम वगैरह, उन्हीं सिद्धांतों को इसने मौलिक गुणों का सिद्धांत कहा। अगली मैं बाल बात करता हूँ गाल्टन का सिद्धांत, जो कि ये भी बाल विकास के बारे में दिया गया गाल्टन का सिद्धांत। अब देखिए गाल्टन क्या कहता है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। गाल्टन ने कहा, गाल्टन ने कहा कि माता पिता से तो 50-50 परसेंट गुण आते हैं, 50-50 परसेंट। दादा दादी से 25-25 परसेंट आते हैं, दादा या दादी से 25-25, परदादा या परदादी से साढ़े बारह बारह, मतलब हर बार आधा कर देना है आपको। देखिए मान लीजिए कोई संतान या माता पिता के संयोग से जो संतान पैदा हुई है उसमें 100 परसेंट जो है वो लक्षण है, उनमें से 100 परसेंट जो गुणसूत्र आए हैं वो मान लीजिए 50 परसेंट माता से थे और 50 परसेंट पिता से। अब अगली जो जो ऊपर वाली जो पीढ़ी थी दादा दादी वाली या फिर परदादा परदादी वाली, उनमें आधा आधा करता जाना है अब आपको। देखिए माता पिता में पचास पचास थे तो दादा दादी के पच्चीस पच्चीस परसेंट आ गए। उसके बाद परदादा परदादी के पच्चीस का आधा कर दीजिए, साढ़े बारह साढ़े बारह आ गए यहाँ पर। अर्थात हम पचास परसेंट को एक बटा दो भी कह देते हैं और पच्चीस परसेंट को एक बटा चार भी कह देते हैं और जो साढ़े बारह परसेंट है उसको एक बटा आठ भी कह देते हैं। तो ये बात गाल्टन ने बताई कि मतलब जो संतान में जो लक्षण प्रकट होते हैं, जो सौ परसेंट जो लक्षण है संतान में, उनमें से पचास परसेंट पचास परसेंट जो होते हैं वो माता पिता से आते हैं, पचास पचास पच्चीस पच्चीस परसेंट दादा दादी से और साढ़े बारह साढ़े बारह परसेंट परदादा परदादी से आते हैं। तो गाल्टन के अनुसार एक बालक में जो गुण पाए जाते हैं वो पचास पचास परसेंट माता पिता से आते हैं, पच्चीस पच्चीस परसेंट दादा दादी से आते हैं और इसी क्रम में पूर्व की पीढ़ियों में भी क्रम से आधे होते जाते हैं और एक सीमा के बाद वो शून्य हो जाते हैं। तो ये बात किसने बताई थी? गाल्टन ने। तो ये बात आपको ध्यान रखना, परदादा परदादी से ऊपर की जो पीढ़ियाँ उनमें भी अब आधे होते जाएंगे, साढ़े बारह का फिर आधा कर लेना है, उससे बाद भी फिर आधा आधा करना है और लास्ट में जब तक जीरो नहीं आए तब तक जो है आपको गाल्टन के नियम का पालन करना है। तो गाल्टन क्या कहता है कि एक बालक में जो भी गुण है वो पचास पचास परसेंट माता पिता से आएंगे और पच्चीस पच्चीस परसेंट दादा दादी से, और जो आधे और इसके बाद भी जो जो गुण है वो आधे आधे होते जाते हैं और लास्ट में जीरो तक वो यहाँ पर पहुँच रहे हैं। अगला सिद्धांत है बाल विकास का प्रत्यागमन का सिद्धांत। इस सिद्धांत के अनुसार कई बार ऐसा भी देखा गया है कि जो गुण माता पिता में पाए जाते हैं उनके ठीक विपरीत गुण या लक्षण जो है संतानों में भी प्रकट हो जाते हैं। जैसे कि हिरण्यकश्यप जो राजा था उसके प्रहलाद जैसी संतान पैदा हो गई। देखिए हिरण्यकश्यप जो था वो एक राक्षस था, राक्षस रूपी राजा था, जबकि प्रहलाद जो था वो विष्णु भगवान का भक्त था। तो प्रहलाद जैसी संतान जो है, हिरण्यकश्यप जो था जो भगवान थे विष्णु भगवान, उनका दुश्मन था, जबकि जो प्रहलाद जो था वो विष्णु भगवान का भक्त था। अब देखिए हिरण्यकश्यप जैसे राक्षस राजा के भी प्रहलाद जैसी जो संतान पैदा हो गई, वो भी जो है बाल विकास के एक सिद्धांत में बताई गई है, प्रत्यागमन के सिद्धांत में। यह बात आपको ध्यान रखना है। तो प्रत्यागमन के सिद्धांत में क्या बताया गया है कि कई बार ऐसा भी देखा गया है कि जो गुण माता पिता में पाए जाते हैं उनके ठीक विपरीत गुण, उल्टे गुण, मतलब उसके अपोजिट गुण जो है वो संतान में आ सकते हैं। जो माता पिता में गुण थे उनके अपोजिट गुण भी संतानों में आ सकते हैं। जैसे हिरण्यकश्यप के पुत्र प्रहलाद में जो है भक्ति भाव का गुण आया था। हिरण्यकश्यप तो बिल्कुल राक्षस राजा था जो भक्ति भाव से बिल्कुल कोई मतलब नहीं था, जबकि प्रहलाद जो था ये विष्णु भगवान का भक्त था। तो इस प्रकार के जो लक्षण प्रकट हो रहे हैं ये प्रत्यागमन के सिद्धांत में बताए गए हैं। अब अगला है यहाँ पर विभिन्नता का सिद्धांत। संभवतः ये देखा जाता है कि संतानों में पाए जाने वाले गुण या लक्षण जो होते हैं सदैव माता पिता के समान नहीं होते हैं, ना होकर के रंग रूप, कदकाठी या व्यवहार के दृष्टिकोण से अलग अलग होते हैं। मतलब विभिन्नता का सिद्धांत क्या कहता है कि संभवतः जो है ऐसा देखा जाता है कि संतानों में जो गुण या लक्षण हैं वो माता पिता के समान नहीं होकर के रंग रूप, कदकाठी, व्यवहार के दृष्टिकोण से भिन्न हो सकते हैं। जैसे कि किसी पिता की लंबाई जो है बहुत ज़्यादा है, लंबा है किसी का पिता, उसके पुत्र जो है बौने हो सकते हैं, ठीक है, पुत्र पुत्री जो है बौने हो सकते हैं।
तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे, यदि मान लीजिए किसी का पिता जो था वो बहुत ज़्यादा सुंदर था, लेकिन उसकी संतान जो है बहुत ज़्यादा जो है कलर की दृष्टि से देखें तो वो काली हो सकती है। सुंदर पिता के काली संतानें भी हो सकती हैं। यहाँ पर ये बात बताई गई है। विभिन्नता का सिद्धांत का मतलब यही है कि संतानों में जो गुण या लक्षण पाए जाते हैं वो अपने माता पिता से समान ना होकर के अलग भी हो सकते हैं, रंग रूप कद काठी या फिर व्यवहार में। तो ये यहाँ पर आपका जो है सात सिद्धांत है बाल विकास के, वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं। जो भी महत्वपूर्ण बातें हैं वो मैंने आपको इन सिद्धांतों के ज़रिए बताई हैं। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। चाइल्ड डेवलपमेंट से संबंधित कुछ सिद्धांत थे बाल विकास से संबंधित। उनमें पहला मैंने आपको बताया समानता, समरूपता या फिर समान प्रतिमान का सिद्धांत, जो कि सोरेनसन ने दिया था। इसमें क्या बताया था कि मनुष्य से मनुष्य, पशु से पशु, पक्षी से पक्षी बनते हैं, अर्थात समान प्रतिमान वाली संतानों को ही सजीव प्राणी जन्म देते हैं। दूसरा मैंने बताया जनन द्रव्य का सिद्धांत, बीज कोश का सिद्धांत या अमरता का सिद्धांत, जो कि बीजमैन ने दिया। चूहे पर उन्होंने प्रयोग किया, उन्होंने इक्की कई पीढ़ियों तक जो है चूहों की पूंछ को काटा, लेकिन आने वाली सभी पीढ़ियों में चूहे की पूंछ पैदा हुई। तो ये सिद्धांत जनन द्रव्य, बीज कोश या अमरता का सिद्धांत जो था। उसके बाद अर्जित गुणों का सिद्धांत ये लैमार्क ने दिया। जिराफ की गर्दन का प्रयोग, जिराफ की गर्दन को जो है उदाहरण के द्वारा इन्होंने बताया। ये अर्जित गुणों के संक्रमण का सिद्धांत, ये भी बाल विकास के एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है। और एक है यहाँ पर मौलिक गुणों के विकास का सिद्धांत, ये मेंडल के द्वारा दिया गया। और मेंडल ने इसमें बताया कि पहली जो संतान, मान लीजिए माता पिता लंबे हैं तो उनकी संतानों में पचास परसेंट लंबे गुण आ सकते हैं, पच्चीस पच्चीस पचास परसेंट औसत गुण आ सकते हैं। लंबे और मीडियम जो होते हैं वो माने जाते हैं पचास परसेंट, जबकि पच्चीस परसेंट बिल्कुल लंबे, पच्चीस परसेंट बिल्कुल बौने हो सकते हैं। उसके बाद बात करें हम गाल्टन ने क्या सिद्धांत दिया। इन्होंने बताया कि पचास पचास परसेंट गुण माता पिता से, पच्चीस पच्चीस दादा दादी से आते हैं और उसके बाद की वीडियो में आधे आधे होते जाते हैं। ये गाल्टन का सिद्धांत था। प्रत्यागमन का सिद्धांत क्या है? इस सिद्धांत के अनुसार कई बार ऐसा देखा गया है कि जो है माता पिता के विपरीत गुण वाली संतानें भी पैदा हो सकती है, जैसे हिरण्यकश्यप के पहला जैसी संतान होना, ये प्रत्यागमन का सिद्धांत है। अगला विभिन्नता का सिद्धांत ये कहता है कि हमेशा माता पिता के जो गुण या लक्षण हैं वो संतानों में नहीं आते हैं। मतलब यहाँ पर माता पिता यदि अच्छे व्यवहार के हैं तो पुत्र जो है, पुत्र या पुत्री जो है अच्छे व्यवहार के होना ज़रूरी नहीं है। पिता यदि लंबा है तो पुत्री का लंबा होना ज़रूरी नहीं है। कदकाठी यदि पिता की अच्छी है तो माता पिता की यदि कदकाठी अच्छी है तो पुत्र या पुत्री को कदकाठी अच्छी होना ज़रूरी नहीं है। तो ये विभिन्नता का सिद्धांत कहता है कि माता पिता के जो गुण हैं उनसे भी अलग गुण जो है बच्चों में प्रकट हो सकते हैं। तो ये बाल विकास के महत्वपूर्ण सिद्धांत जो है आपको आज हम हमने जो है बताए हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जिन्होंने साइकोलॉजी का कोर्स नहीं लिया है वो कोर्स परचेज कर सकते हैं। छियानवे चौंसठ उनतालीस साठ चौबीस पर कॉन्टैक्ट करके कोर्स ले सकते हैं। मई के महीने में आपका जो है कोर्स पूरा करा दिया जाएगा। इस नंबर पर कांटेक्ट करके मात्र हंड्रेड रुपये में आज आपको जो है ये कोर्स मिल सकता है। और जो है बीस क्वेश्चन इसके आने वाले हैं, तो आपकी जो है तैयारी में बहुत ज़्यादा योगदान ये क्वेश्चन जो है देने वाले हैं। तो साथियों चलिए यहीं पर इस वीडियो को समाप्त करते हैं। धन्यवाद।